नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं नुसी न्यू जोम नोटिफिकेशन और अपडेट सबसे पहले दोस्तों इंडिन आर्मी सेना बरथी रैली से जुड़ा और पैकसार से जुड़ा एक बड़ा अपडेट निकल के सामने आ रहा है यहाँ पे देख सकते हैं आप यह आर्मी र क्रूट्मेंट आफिस को जो है यहाँ पह पत्तर लिखा गया है जैसे आप ये नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते है तो आप हमारे टेलिग्राम ग्रूप को जोईन कर लिजिए जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा तो बाँ से आप सिंपली इस जो पत्र है इसको देख पाओगे इसको रेड आउट कर पाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर जो कलेक्टर महुद्ध है नाकोर यहां पर इनको पत्तर लिखा गया है इसमें बताया गया है कि जो आर्मी रेक्रूटमेंट आफिस है उनकी तरफ से यहां पर जो बर्थिया वो करवाई जा सकती है यहां पे 2-5 से लेकर मतलब जाने की यहां पे आप देख सकते हैं कि 2 तारीक से लेकर 29 तारीक के बीच में आपकी जो बर्थिया यहां पे चल सकती है दोसों जैसा कि आपको पता है अभी फरबरी का मीना चल रहा है और इस समय आपकी जो फरबरी वाला रिटन एक्जाम है बो कैंसल हो चुका है हलाकि ओफिशल नोटिफिकेशन अभी नहीं आया लेकिन सब को बता है कि ओफिशल नोटिफिकेशन जब भी आएगा तो पोस्ट पॉन ही आएगा क्योंकि आपके एड्मिड कार्ड पहले आपको न्यू एड्मिड कार्ड मिलेंगे उसके बाद ही आपका रिटन एक्जाम की जो प्रिक्षा है करवाई जाएगी उसके बाद ही जो रैलिया है उसकी बहाली की जाएगी तो इसलिए आपका मार्च महीने में यहां पर देख सकते हैं मार्च और अपरल में आपकी जो रिटन एक्जाम का पुरसेस है वो जल्द ही आप खतम हो जकता है क्योंकि काफी candidates बहुत जो है वेट कर लिया बहुत सारे candidates ने क्योंकि अब news channel में भी बताय जा रहा है तो आपको जैसे ही आपको पता है कि अब COVID भी देर देरे जो है पूरा खतम होते जा रहा है अब जो है डिले आपका नहीं होगा तो इसी को लेकर यहां पी देख सकते हैं पूरा Army Recruitment Office की तरफ से यहां पी जो दपूर की जो रैली है सबसे पहले यहां पे देख सकते हैं आपकी जो है महीं महिने में यहां पे आपको देखने को मिलेगी दो तरह 29 तरह की बीच में आपकी जो रैली है वो रह सकती है तो अगर आप नोटिस यह डाउनलोड करना चाते हैं तब तक के लिए जाहिन जावरत